तो ये देखिए फाइनली हमारी seb ki sabji बनके तैयार है। आपको देखने से तो नहीं लग रही होगी फ्रेंड्स कि ये seb ki sabji है। तो seb ki sabji बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने ये 3 सेब लिए मीडियम साइज़ के, जो कि वेट में लगभग 250 ग्राम के आसपास है। उसे हमने धो के अच्छे से पोंछ लिया है और उसके बाद हम यहाँ से बीच से इस प्रकार से कट लगाएंगे। तो सेब आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा साइज़ बड़े छोटा कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। तो हमने 2 भागों में कट के इसे कुछ इस प्रकार से, उसके बाद फिर से हमने एक कट लगाया है और उसके सारे बीज को इस प्रकार से कट करके निकाल देंगे ताकि सारे जो बीज अच्छे से निकल जाए। तो इस प्रकार से, और हमने जो कट लगाया है कुछ इस प्रकार से। तो ये देखिए हमने एक सेब को 8 टुकड़ों में काटा है। तो आप मेजरमेंट आप इसका कर सकते हैं। तो बारी बारी से हमने सारे सेब को इसी प्रकार से इसके बीज निकाल के हमने इस प्रकार के सेब में काटा है। आप चाहे तो इसे छिलका निकाल के भी पका सकते हैं। तो हमने छिलका समेत पकाया है इसे। तो फाइनली हमारा सेब कट हो गया। तो इस प्रकार से कुछ हमने सारे कट करके रखा है। तो उसके लिए हमने 2 टमाटर लिया फ्रेंड्स और 3 से 4 छोटे साइज़ का प्याज को इस प्रकार के सेब में काटा है। और नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें हम तेल डालेंगे और उसमें 1 चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा को थोड़ा सा हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। उसके तुरंत बाद हम फिर ये जो कटा हुआ सेब है हम उसे डालेंगे। अब seb ki sabji अब अलग अलग तरीके से भी बनाया जाता है फ्रेंड्स, लेकिन इस प्रकार से आप बनाएं एक बार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। तो इसी तरीके से हम थोड़ी सी चला देंगे इसे यहाँ पे और उसके बाद हम इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे पहले इसे। तो ये देखिए हमने ढक्कन हटाया है और ढक्कन हटाने के बाद फाइनली इसे फिर हम चलाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो सेब है ये हल्का हल्का सॉफ्ट हो रहा है। आपको देखने से लग रहा है हल्का कलर भी चेंज हो रहा है। तो जब हमारा हल्का थोड़ा सा पक जाए सेब, तब हम उसी स्टेज पे प्याज और हरी मिर्च को हम इस प्रकार से डालेंगे, क्योंकि पहले डालेंगे तो प्याज हमारा ज़्यादा जल जाएगा और सेब हमारा पक नहीं पाएगा। तो सेब लगभग 30 से 40% पक जाता है। तो हम प्याज को ऐड करेंगे यहाँ पे। तो प्याज को डालने के बाद हम इसे फाइनली अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद इसे भी हम कवर करके पकाएंगे। तो ये देखिए आपको सेब का कलर बिल्कुल देखिए चेंज हो गया है। तो अब देखिए लगभग हमारा सेब पक गया है। तो अब हम यहाँ पे फ्रेंड्स अदरक ऐड कर लेंगे। अदरक हमने इतनी रेसिपी में लगभग आधी इंच के आसपास को अदरक के टुकड़े को घिस के यहाँ पे डाला है और उसे डालने के बाद हम मिलाएंगे। उसके बाद इसी स्टेज पे हम नमक भी डाल देंगे फ्रेंड्स। तो नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो नमक डालने के बाद फाइनली हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम फ्रेंड्स ये देखिए कलर चेंज हो गया प्याज का भी। तब हम यहाँ पे टमाटर ऐड कर लेंगे। तो टमाटर जो हमने इस प्रकार के शेप में काटा था उसे यहाँ पे ऐड कर लेंगे। और टमाटर डालने के बाद थोड़ा सा मॉइस्चर होगा, थोड़ा सा पानी छोड़ेगा टमाटर। तो टमाटर डालने के बाद भी इसे एक या दो बार कवर करके इसे पका लेंगे। और फ्लेम को मीडियम से लो पे ही रखेंगे अभी यहाँ पे, क्योंकि हमें टमाटर को थोड़ा सा गलाना है। तो ये देखिए हमने ढक्कन हटा के यहाँ पे इसे चलाया है। तो ये देखिए हल्का टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे फ्रेंड्स मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हमने आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये थोड़ी सी किचन किंग मसाला और ये काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है, ये थोड़ी सी हमने कलर के लिए डाला है। तो सारे मसाले को हम डाल के इसे पहले थोड़ी सी मिला लेंगे। उसके बाद हम थोड़ी सी पानी ऐड करके इस मसाले को अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि मसाला जो है थोड़ी सी पानी डालने के बाद ही बढ़िया से इसमें खुशबू आती है। तो सारे मसाले को डाल के हम इसे अच्छे से इस प्रकार से भून लेंगे। तो ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुना रहा है। तो मसाले को हम कवर करके लगभग 1 से 2 मिनट पकाएंगे। उसके बाद फिर हम देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया हमारा मसाला भी भुन गया फ्रेंड्स। तो अब हम यहाँ पे जलजीरा पाउडर हमने इस्तेमाल किया, आप चाहे तो यहाँ पे आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं थोड़ी सी खटास के लिए, क्योंकि ये जो सब्ज़ी हम बना रहे हैं थोड़ी सी सेब तो मीठा होता ही है, टमाटर थोड़ा सा खट्टा, और उस पर हमने ये जलजीरा पाउडर ऐड किया है। तो फाइनली ये देखिए हमारा seb ki sabji बनके तैयार है फ्रेंड्स। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा गर्मा गर्म seb ki sabji बनके तैयार है। तो आपको देखने से नहीं लग रहा होगा फ्रेंड्स कि यह seb ki sabji है, क्योंकि ये बनी ही इतनी बढ़िया की। तो कैसी लगी ये रेसिपी फ्रेंड्स हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप अपने घर पे एक बार इस प्रकार से ज़रूर ट्राई करें। और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।